Hello and Welcome to Fun Learning जैसा आप जानते हम ट्रेक के बारे में पढ़ रहे हैं कि ट्रेक कैसे मार किया जाता है ये इसका दूसरा पार्ट है आप शुरू से लेकर लास्ट टक वीडियो को पार्ट वाई पार्ट सिक्वेंस में देखिए आपको सारी चीजे अच्छे से समझ में आ जाएगी आपको ट्रेक मार करने में कोई भी प्राबलम नहीं आएगी आज की वीडियो में हम 100 म, 200, 400, 800 म का स्टार्ट मार करना सीखेंगे साथ में स्टैगर क्या होते हैं, स्टैगर कैसे मार किया जाते हैं कहां पर कौन सी स्टैगर लगाया जाते हैं, यह सारे चीजे हम आज की वीडियो में पढ़ेंगे सबसे पहले 100 म का स्टार्ट देखें कहां पर होता है 100 म के लिए हम सीधा ही स्टैट लाइन यहां से आगे खिंच देंगे तो यह यहां से यहां तक कितना है, 84.39 मीटर तो हमारा स्टैट है अब यहां से आगे हमें कितना लेना है, 15.61 मीटर तो यह पूरा हो जाएगा 100 मीटर और जहां पर भी 15.61 मीटर आएगा, हम यहां पर एक लाइन कीश देंगे तो यही है हमारा 100 मीटर का starting line तो यहां से यहां तक कितना है 100 मीटर हो जाएगा और 100 मीटर की race में lane की boundation होती है खिलाडियों को अपने ही lane में दौणना होता है 100 मीटर के अंदर भी 200 और 400 मीटर के अंदर भी lane की boundation होती है और अगर खिलाड़ी अपनी लेन में नहीं दोड़ते हैं तो उनको डिस्कॉलिफाई कर दिया जाता है उसके बाद यहाँ पर 100 मिटर के आगे ही 10 मिटर आगे यहाँ पर हरडल स्टार्ट होता है 110 मिटर हरडल और उसके 3 मिटर आगे असेंबली लाइन होती हैं रेस के पहले यहाँ पर एथलीट असेंबल हो जाते हैं सारे जो फिनिश लाइन होती है सबी रेसेज की एक ही होती है यह वाली और इसके अलाबा यहाँ पर कई रेसेज का स्टार्ट भी होता है जैसे 400 meter, 800 meter, 10,000 meter, 4 x 100 and 4 x 400 meter relay इनका start भी इसी line से होता है और जो starting line और finishing line है ये white color से मार की जाती है फिर है 200 meter का start अब क्योंकि 400 meter का ये पूरा track है और ये वाली finish line है तो आधा track कहां पे हो गया यहां से ये dot start होगी 200 meter की 200 meter में भी lane की boundation होती है अपनी ही lane में इसको dot na होता है लेकिन अब यहां पर देखिए क्योंकि इने अपनी ही lane में dot na है पर देखिए जो पहली lane में खिलाडी dot रहा है वो तो पूरा यहां से यहां तक 200 meter dot देगा लेकिन जो दूसरे lane से लेकर 8 वी lane तक के athlete है इनको तो ज़्यादा दौड़ के आना पड़ रहा है करव क्योंकि इने अपनी lane में भी दौड़ना है और पूरा इनको देखिए यह करव जो है वो दौड़ना पड़ रहा है तो यह इसके compare में तो ज़्यादा दौड़ रहे हैं सारे दूसरी से 80 lane तक के इसके लिए क्या किया जाता है stagger दे जाते है stagger क्यों दे जाते हैं ताकि सबी जो athlete होते हैं उनको equal distance यहाँ पर दौड़ना पड़े stagger को हम समझेंगे उससे पहले देखिए हमने कहा 400 meter का जो track होता है उसकी starting line भी यह वाली होती है तो एक round जो है वो पूरे track का यहाँ पर complete कना होता है और 400 meter के track में भी अपने ही lane में खिलाडियों को दौड़ना होता है lane की प्रतिवत्ता होती है foundation होती है और क्योंकि 400 meter की दौड़ में दो कर्ब यहाँ पर दौड़ने पड़ते हैं तो यहाँ पर क्या होगा full stagger दिया जाएगा distance को बराबर करने के लिए और 200 meter में half stagger और यह stagger कैसे निकाले जाते हैं और यह stagger कितनी दौड़ी पे दिये जाएगी दौड़ी यानि कि जितना वो ज़्यादा दौड़ रहे हैं इस curve में उतना ही आगे उनको दौड़ाया जाएगा उसको किस तरह से calculate करते हैं इस तरह से देखिए half stagger 200 meter के लिए 400 meter के लिए full stagger full stagger का formula होता है w n-1-10 cm into 2 pi अब 2 curve है तो 2 pi लगेगा यहाँ पर इस formula में जो w है w होता है width of lane और जो n होता है यह number of lane होता है 1.2 meter into pi एक curve दोड़ना पड़ रहा है तो 1 pi अब हम इस formula को निकाल के देखते हैं half stagger first lane में तो कोई भी stagger नहीं दिया जाता है जो दूसरी lane से होते हैं वो stagger लगते हैं अब हम इस में फर्मोले में value पूट करते जाएंगे width of lane कितनी होती है हमने बोला था lane की विर्थ होती है 1.22 meter और number of lane कितनी है 2 number of lane यानि कि कौन सी lane है वो होगी यहाँ पर 2 minus 1 minus 10 cm into pi की value कितनी है 22 बटे 7 और इसको calculate कर देंगे तो कितना निकल के आएगा 3.52 meter और इस तरह से हम सभी lanes का निकाल देंगे सिर्फ क्या होगा यहाँ पर number of lane चेंज होगी तीसरी lane है तो यहाँ 3 होगा 4 है तो 4, 5 बाकी इस तरह सारी value बरके हम सारी calculation यहाँ पर निकाल देंगे और इसी तरीके से full stagger के अंदर इस formula में भी value बरते जाएंगे तो सारी full stagger की values हमारे पास निकल जाएंगी इसमें सिर्फ 2 पाई है यहाँ पर देखिए दो गुना बाइबटे साथ हो जाएगा बाकी width of lane तो 1.22 ही है तो number of lane देखिए दूसरी lane का निकारे तो 2, 3, 4, 5 इस तरह से 8 lane तक का हम सारे full stagger निकाल देंगे easily तो यह सारी values हमारे पास अगर निकल के आ गई तो उसको mark कैसे करेंगे stagger को 200 meter के start में half stagger देना है तो half stagger की values हमारे पास है second lane का stagger देखिए कितना है 3.52 meter अब यहाँ पर देखिए second lane के अंदर हम क्या करेंगे 20 cm का distance छोड़ते हुए क्योंकि line पे तो नहीं दौट सकता खिलाड़ी ऐसा माना जाता है कि वह 20-20 cm छोड़के दौटता है तो 20 cm का distance छोड़के हम क्या करेंगे कीले गाड़ते जाएंगे यहां पर हमने कीले लगा दी मान लिजे यहां पर हमारा आ गया कहीं पर 3.52 meter तो हम यहां center point से एक रस्ती विछा देंगे और जहां पर भी यह हमारा आ जाता है 3.52 meter तो वहां पर हम mark लगा देंगे इसी तरीके से third lane में भी होगा 20 cm का छोड़के हम क्या करेंगे यहां पर 7.35 meter तक हम mark कर देंगे और जहां पर बेवी वह आता है तो वहां पर हम निशान mark कर देंगे इसी तरीके से हम सारे के सारे staggers को mark करते चलेंगे center point से तो यह हमारा हो गया 200 meter के staggers लग जाएंगे इसी तरीके से हमारे 400 meter के start में होंगे full staggers वो भी same इसी process में लगाए जाते हैं हम 20-20 meter का distance छोड़के जहां पर भी आये तो center point से रशी बिचा के उसको मार कर लेंगे 800 meter की race 800 meter की race यानि कि दो round लगेंगे 400 meter का track है दो round लगेंगे तो 800 meter की race पुरी हो जाएगी 800 meter की race में एक करव की foundation होती है यानि कि एक करव खिलाडियों को अपने ही lane में दौणना होता है फिर उसके बाद वो सारे क्या है first lane में enter हो जाएंगे इसलिए 800 meter में क्या होता है half stagger दिया जाता है क्योंकि एक करव जो है अपनी lane में दौणना होता है और प्लस इसमें क्या होगा D.E.D. Diagonal Running Axis Distance अब ये diagonal axis distance क्या होता है अब athlete देखे यहां से दौड़ते हुए आ रहे हैं अपनी ही lane में और ये यहां पर green color में दिखाए दे रही है break line इस break line के बाद क्या हो जाएगे सारे athlete जो है वो first lane में enter कर जाएंगे इस तरह से अब जो खिलाड़ी देखे यहां से यहां तक दौड़ के जा रहे हैं अब यहां पर देखे जो first lane वाला athlete है उसको तो सिर्फ 84.39 meter दौड़ना पड़ रहा है लेकिन जो बाकी के दूसरी से 80 lane तक के खिलाड़ी हैं उनको ज़्यादा distance दौड़ना पड़ रहा है क्योंकि उन्हें यहां से लेकर इस तरह से diagonally दौड़ के आना पड़ रहा है यह straight चल रहा है पहली lane के compare में बाकी के यह जो athlete है यह कितना ज़्यादा दौड़ के आ रहे हैं उसको ही diagonal axis distance बोलते हैं और 800 meter के stagger देने के लिए पहले हम diagonal axis distance को यहां पर निकाल देते हैं इसको आप देख सकते हैं इस तरह के triangle बन रहा है जिसमें हमारे पास B की value है ठीक है कितना है यहां पर 84.39 meter तो straight है B की value है हमारे पास perpendicular P हम इसको calculate कर लेंगे क्योंकि हमको lane की width पता है कितनी है यहां पर देखिए P को calculate कर लेते perpendicular को अब दूसरी lane के लिए देखिए यहां से यहां तक का distance हमने देखना है इसी चीज़ को हम थोड़ा सा यहां पर देख लेते हैं हमने सारे पहली lane के compare में देखने यानि यहां से लेकर यहां तक का distance हमने देखना है तो हमें lane की बिट तो हमें पता है 1.22 meter है यहां से यहां तक और क्योंकि जब हमें पता है यहां पर खिलाडी के है 30 cm छोड़ के दोड़ता है तो यानि कि यह 30 cm तो इसमें less करने पड़ेंगे और पैसा मानना जाता है जो खिलाडी है दूसरी lane के बाद वो 20-20 cm छोड़ के दोड़ेगा क्योंकि यहां पर raise border नहीं है तो यहां से यहां तक का distance हो गया 20 cm यहां से diagonally दोड़ के आएगा तो हमारे पास यहां से यहां तक का total distance कितना हो गया यानि perpendicular कितना हो गया lane 2 के लिए तो हम क्या कर देंगे इस 1.22 meter में से 30 cm हम less कर देंगे और 30 cm हम इसमें plus कर देंगे तो यह कितना निकल गया perpendicular lane 2 के लिए 1.22 meter minus 0.30 meter क्योंकि यह meter में अगर centimeter को करेंगे तो 30 cm हो गया 0.30 meter तो यह total कितना निकल किया गया 1.12 meter अब एक बार lane 2 का निकल गया तो हम easily इसको आगे निकल सकते हैं सारे अगर lane 3 तक का निकलना है माल लिजी तो lane 2 का हम को पता है 1.12 meter है तो इसी में हम क्या करेंगे 1.22 meter को plus कर देंगे तो यह आगे 2.34 meter इस तरह से ही सब का निकलता जाएगा अब 1.22 meter को हम plus करते जाएंगे तो ही सारे 8 lane तक के हम easily निकल सकते हैं अब हमारे पास सभी lane के perpendicular निकल गए P निकल गए P वेस हमारे पास है 84.39 meter हमने निकलना है h diagonal distance निकलना है जो की पाइथागोरस से हम easily निकल सकते हैं second lane के लिए देखिए अब पाइथागोरस का फर्मूला होता है h square equal to p square plus b square तो h अगर निकलना है तो ये root के अंदर आ जाएगा p square plus b square अब इसमें आगे कुछ निकरना बस हमने p और b की value डालनी है p की value हमने अभी पहले निकली perpendicular की जो की कितनी थी 1.12 meter तो 1.12 meter उसका whole square plus हमारे पास b है 84.39 meter उसका square और इसका square करें तो ये हमारे पास आगया 1.48 और इसका square करें तो ये value हमारी आती है और अगर इन दौनों को plus कर दें तो ये कितना आता है root of 7123.15 और इसका root निकाल दे तो कितना आता है ये आता है 84.398 meter ये है second lane के लिए diagonal distance क्यानि कि second lane वाला उसको पहली lane तक आने के लिए ये diagonal जो distance दौड़ रहा है वो कितना दौड़ रहा है 84.398 meter ये दौड़ रहा है यहां से यहां तक और इसी तरह से इसी formula के द्वारा हम सभी lanes का निकाल देंगे easily बस यहां पर क्या होगा P की value change होते जाएगी इसे second lane के लिए थी हमारी 1.12 meter तो third lane का निकानल होगा तो यहां पर कितनी आएगी 3.56 meter 5 के लिए 4.78 meter का square इस तरह से सारी values हमारे पास निकल जाएगी जो निकला है ये निकला है हमारा diagonal distance diagonal axis distance नहीं निकला है अभी diagonal distance यानि यहां से यहां तक महुचने में उन्हें कितनी दूरी देख करने पड़ी है वो निकल क्या है अभी तक diagonal axis distance यानि कि वो कितना जादा दोड़े हैं पहली lane वाले के compare में हम क्या करेंगे जो diagonal distance रहेगा सभी lanes का उनको क्या करेंगे 84.39 मीटर से माइनस कर देंगे सभी का diagonal axis distance निकल जाएगा और एक बार यह पता चल गया कि कितना जादा दोड़ रहे हैं तो हम इसको stagger दे सकते हैं 800 मीटर का जो कि क्या होता था half stagger plus d-ad diagonal axis distance तो half stagger हमने अल्रेडी निकाल दिया है पहले सभी lane के अंदर उद में से क्या करेंगे diagonal axis distance को हम प्लस करते जाएंगे तो हमारे पास 800 मीटर का stagger निकल जाएगा तो इसको भी मार्क देखे कैसे करना है same process है यह हमारे 400 मीटर के stagger लग रखें बाइट कलर में यह 200 के लगे हुए है 800 मीटर के भी बिल्कुल ऐसे लगाए जाएंगे जैसे second lane का है 3.52 मीटर यह 528 मीटर है इसको round up करके 53 मीटर लिख सकते हैं इसमें भी हम क्या करेंगे यहाँ पर 20-20 cm छोड़ कर खेले गारते जाएंगे और जहाँ पर भी हमारा आ जाता है तो हम इसको भी क्या करेंगे सेंटर पॉइंट से रस्ती किंच के स्टैगर मार करते जाएंगे इस तरह से हम सब का निकाल देंगे इस वीडियो को हम यहीं पर खतम करते हैं अगली वीडियो में हम यहाँ के आगे करेंगे 1500 मीटर 5000-10000 मीटर I hope आपको यहाँ तक सारा समझ में आ गया होगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सबस्क्राइब कीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर देजिए ताकि आने वाली सारी नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे